हेलो एवरीवन, स्वागत है SBSV Academy के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक और महत्वपूर्ण टॉपिक satellite Communication के बारे में जानेंगे कि किस प्रकार satellite के माध्यम से सिग्नल को ट्रांसमीटर से रिसीवर तक भेजा जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं उपग्रह संचार यानी कि satellite Communication के बारे में। Satellite Communication वह विधि है जिसमें सिग्नल को satellite के माध्यम से ट्रांसमीटर से रिसीवर को संचरित किया जाता है। दोस्तों, satellite Communication में क्या होता है, यह एक ऐसा मेथड होता है जिसके द्वारा सिग्नल को satellite के माध्यम से ट्रांसमीटर से रिसीवर को संचरित किया जाता है। दोस्तों, अब हम satellite Communication के ब्लॉक डायग्राम से समझेंगे कि किस तरह से ट्रांसमीटर से रिसीवर तक सिग्नल को संचरित किया जाता है, मतलब भेजा जाता है। तो दोस्तों, इसमें क्या होता है, दोस्तों जो कम्युनिकेशन satellite होता है वह एक स्पेसक्राफ्ट होता है जिसको कि पृथ्वी के चारों ओर एक कक्षा में स्थापित किया जाता है। और जो satellite होता है उसमें रिसीविंग तथा ट्रांसमिटिंग उपकरण होते हैं जिनको कि हम रेडियो ट्रांसपोंडर्स के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, ये ट्रांसपोंडर्स क्या करते हैं, ये सिग्नल में होने वाले नॉइज़ को रिड्यूस कर देते हैं। तो दोस्तों, अब हम satellite Communication के ब्लॉक डायग्राम से समझ लेते हैं कि यह कैसे कार्य करता है। दोस्तों, इसमें क्या होता है, satellite Communication में मॉड्यूलेटेड माइक्रोवेव पुंज को पृथ्वी पर स्थित ट्रांसमीटर से satellite को भेजा जाता है। या दोस्तों हम कहें कि जो हमारा मॉड्यूलेटेड सिग्नल होता है उसको satellite के साथ अपलिंक किया जाता है। तो दोस्तों, जो हमारा satellite होता है वह इस सिग्नल को रिसीव करता है और एम्पलीफाई करता है तथा वापस पृथ्वी पर स्थित रिसीवर स्टेशन को भेज देता है, अर्थात डाउनलिंक कर देता है। तो दोस्तों, जो satellite Communication होता है वह इसी प्रकार से काम करता है। जो हमारा ट्रांसमीटर होता है वह सिग्नल satellite को भेजता है और यह satellite इस सिग्नल को रिसीव करके एम्पलीफाई करता है और उसे डाउनलिंक के माध्यम से अर्थ पर स्थित रिसीवर स्टेशन के पास भेज दिया जाता है। और दोस्तों, इसमें अप लिंक व डाउन लिंक के मध्य इंटरफेस से बचाव करने के लिए अप लिंक व डाउन लिंक की जो फ्रिक्वेंसीज होती हैं उनको भिन्न रखा जाता है। और दोस्तों, यह जो दोनों आवृत्तियाँ होती हैं वह यूएचएफ या माइक्रोवेव क्षेत्र में होती हैं, अतः यह आयनोस्फीयर को पार करके satellite तक पहुंच करने में सक्षम होती है। अतः दोस्तों, हम यह कह सकते हैं कि जो हमारा satellite Communication होता है वह आकाश में स्थित एक बड़े माइक्रोवेव रिपीटर की भांति कार्य करता है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको satellite Communication की वर्किंग समझ में आई होगी। दोस्तों, अब हम देख लेते हैं उपग्रह संचार के गुण यानी कि merits of satellite communication. Satellite Communication द्वारा अन्य संचार पद्धतियों की तुलना में अधिक क्षेत्रफल कवर किया जा सकता है। दोस्तों, जो satellite Communication होता है उसके द्वारा अन्य जो संचार पद्धतियां होती हैं उनकी तुलना में अधिक क्षेत्रफल को कवर किया जा सकता है।
Satellite Communication को मोबाइल कम्युनिकेशन में प्रभावी रूप से प्रयुक्त किया जा सकता है। और दोस्तों, जो satellite Communication होता है उसको मोबाइल कम्युनिकेशन में भी प्रभावी रूप से प्रयुक्त किया जा सकता है। उपग्रह संचार अन्य पद्धतियों से कम खर्चीला होता है। और दोस्तों, जो satellite Communication होता है वह अन्य पद्धतियों की अपेक्षा कम खर्चीला होता है। उपग्रह संचार दूर दराज के क्षेत्र व पर्वतीय क्षेत्र जैसे लद्दाख, हिमाचल प्रदेश में कम खर्चीला होता है। और दोस्तों, जो satellite Communication होता है वह दूर दराज के क्षेत्र या पर्वतीय क्षेत्र में कम खर्चीला होता है। दोस्तों, अब हम देख लेते हैं डीमेरिट्स ऑफ satellite Communication कि उपग्रह संचार के क्या दोष हैं। यदि satellite में दोष उत्पन्न हो जाए तो उसकी मरम्मत नहीं की जा सकती है। दोस्तों, जो satellite Communication होता है उसमें यदि कोई भी दोष उत्पन्न हो जाए तो उसकी जो रिपेयरिंग होती है वह नहीं की जा सकती है। ट्रांसमिटिंग पथ अत्यधिक लंबाई के कारण ट्रांसमिशन व रिसेप्शन के मध्य टाइम डिले उत्पन्न हो जाता है। और दोस्तों, जो satellite Communication होता है उसका जो ट्रांसमिशन पथ होता है वह अत्यधिक लंबाई के कारण ट्रांसमिशन व रिसेप्शन के मध्य टाइम डिले उत्पन्न कर देता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।